बिहार के 40 लोकसभा सीटों में दूसरे चरण में होने वाले पूर्णिया लोकसभा के लिए अंतिम दिन गुरुवार को चर्चित नेता राजेश रंजन उर्फ pappu yadav ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन दाखिल कर दिया। वे इससे पहले भी यहां से निर्दलीय सांसद रह चुके हैं। pappu yadav के नामांकन के बाद अब पूर्णिया में दंगल होने की उम्मीद जताई जा रही है। एक तरफ जेडीयू के संतोष कुशवाहा हैं तो दूसरी तरफ महागठबंधन से राजद के सिंबल पर रुपौली विधायक बीमा भारती हैं। लेकिन pappu yadav की एंट्री ने इस पूरे पूर्णिया के खेल को इधर से उधर करके रख दिया है। pappu yadav ने अपने नामांकन पत्र के साथ जो हलफनामा दायर किया है उसके अनुसार उनसे अधिक संपत्ति उनकी पत्नी सांसद Ranjit Ranjan के पास है। दायर हलफनामे में pappu yadav ने अपनी कुल संपत्ति एक करोड़ बासठ लाख छियासठ हजार बयालीस रुपए और उनकी पत्नी के पास सात करोड़ अठहत्तर लाख उन्नीस हजार आठ सौ उनहत्तर रुपए स्थावर और कुल स्वअर्जित संपत्ति बताई है। pappu yadav ने उन्नीस सौ इक्यानवे में बीएन मंडल यूनिवर्सिटी से स्नातक किया है। हलफनामे में अपनी संपत्ति का जो ब्यौरा उन्होंने दाखिल किया है उसके अनुसार वे वित्तीय वर्ष 2023-24 में चार लाख उनहत्तर हजार सत्तर रुपए का आयकर दाखिल कर चुके हैं, जबकि उनकी पत्नी Ranjit Ranjan ने 2022-23 में चार लाख पाँच हजार दो सौ अठहत्तर रुपए का आयकर जमा कराया है। pappu yadav के पास नकदी तीन लाख सोलह हजार तथा उनकी पत्नी के पास दो लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ रुपए है। वहीं बैंक में pappu yadav के पास आठ लाख पैंसठ हजार छह सौ इक्कीस रुपए जमा है, जबकि पत्नी का तीस लाख सैंतालीस हजार छह सौ अट्ठासी रुपए जमा है। pappu yadav ने विभिन्न बीमा पॉलिसी में भी इन्वेस्ट किया है। उन्होंने सात लाख इक्यानवे हजार चौरानवे रुपए डाक बचत, राष्ट्रीय बचत योजना व अन्य बीमा पॉलिसी में इन्वेस्ट किया है। pappu yadav ने दायर ब्यौरे में बताया है कि उनके पास चार लाख रुपए की एक इनोवा कार है, जबकि उनकी पत्नी के पास एक पाँच लाख की मोटरसाइकिल है। pappu yadav ने स्वर्ण आभूषण होने की भी जानकारी दी है। उनके पास बयालीस लाख चौवालीस हजार सात सौ अड़तीस रुपए मूल्य के एक सौ पचास ग्राम सोने के आभूषण हैं। वहीं उनकी पत्नी के पास नवासी लाख छिहत्तर हजार दो सौ इक्यानवे रुपए मूल्य के सोने के जेवरात हैं। पूर्व सांसद के पास फुलवारी शरीफ पटना में पैंतालीस सौ पचास वर्ग फुट का मकान भी है, जिसका मूल्य एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए है। pappu yadav पर कई आपराधिक मामले भी दर्ज हैं। दायर हलफनामे में उन पर इकतालीस मामला दर्ज होने की सूचना दी गई है, जो विभिन्न थानों में दर्ज है। ये मामले विभिन्न कोर्ट में विचाराधीन हैं। तो pappu yadav ने नामांकन पत्र भरने के साथ ही अपने बारे में संपूर्ण जानकारी दायर हलफनामे में दे दी है। लेकिन देखिए, pappu yadav मैदान में उतर गए हैं और उनके उतरने के बाद पूर्णिया की लड़ाई काफ़ी कांटे की मानी जा रही है। जिस प्रकार का उनका नॉमिनेशन था, जो भीड़ उमड़ी थी उसमें वो कुछ और ही कहानी कह रही थी। तो मुकाबला पूर्णिया में त्रिकोणीय होने के आसार जरूर लगाए जा रहे हैं, लेकिन हर कोई ये बात मान रहा है कि pappu yadav बीमा भारती पर भारी पड़ सकते हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।